सबी देखने वालों को संजीव कपूर का प्यार भरा नमस्कार और आज मैं आपको हैदराबाद लेके चलता हूँ हैदराबादी चिकन बिर्यानी तो चिकन बिर्यानी को बनाने के लिए मैं इस्तमाल कर रहा हूँ दावत बिर्यानी बासमती राइस और इसका हम इस्तमाल करेंगे एकदम ट्रिडिशनल हैदराबादी चिकन बिर्यानी बनाने के लिए और इसको हमें काम करते हैं भिगो लेते हैं पानी के अंदर तो ये लीजिए ये ले लिया चावल भिगोते हैं पानी के अंदर चलिए ये ले लिया सोब करके इसको रख दिया ये देखे, ये मेरे पास में है चीज गलोथ ये ले लिया और इसमें जरा हम डालते हैं इस पिटारे में से कुछ जरा मसाले ये है हरी ऐलाइची काली ऐलाइची मेस दालचीनी, लॉंग, थोड़े काली मिर्च भी डाल देते हैं इसके अंदर, फूल चकरी, थोड़ा सा शाही जीरा भी इसके अंदर डाल देता हूं, सारा इसका जो फ्लेवर है, वो जाएगा इस डिश के अंदर, तो सारे फ्लेवर भी आ जाएंगे, और मुवे बिनी आएग रहे हैं, और उसके साथ-साथ डालते हैं ये नमक, और ये पानी उबलने के लिए हमने रख दिया, चिकन मेरे पास में, अदरक और लसन का पेस्ट, कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा शाही जीरा भी इसके अंदर, दहीं बहुत जादा ने, और उसके साथ-साथ, फ्राइ ये लिजे, गरम मसाला पाउडर, अब इसके अंदर, गुलाब की पत्तिया, वाह, और फिर, इस चिकन को रख देते हैं, कुछ देर तक हम, मैरिनेर होने के लिए, इसी मसाले में, और यहां पर यह जो हमारा मसाला है, पानी के साथ में, बहुत ही बड़िया, ये मेरे पास, चावल, दावत, बिरियानी, बासमती, राइस, ये ले लेता हूँ मैं, पकने देते हैं इसे, इसी तरह से, चिकन, इसके अंदर नमक, और फिर इसे मिक्स कर देते हैं, बस, ये हो गया, तैयार, और अब एक काम करना है, इसको लिया, खी लेते हैं, ये जो चिकन है, इसको डाल देते हैं, इसके अंदर, ये मसाला, मैरिनेट, ये अगर इसमें नहीं गया, तो फिर क्या फाइदा हुआ, तो ये हमने ले लिया, अच्छा, ये मेरे पास में जो ढखकन है, इसको प्रिपेर करना है, तो ये आटा हमने लिया था, नाइस, ओके, तो ये ले लिया हमने, हरी मिर्च का बड़ा मज़ा आता है, बिर्यानी के अंदर है, तो ये तोड़ के, या पूरा, तो ये ले लिया, और तेज आच पे जरा सा इसको हमने पकाना है, चावल, वा, तो ये पोटली का जो काम है, ये देखे, ये हो गया, ये लिया, चावल हमारे पास रेड़ी है, ये लिचे है, खुश्बूदार चावल, ये चावल, जरा चावल के अंदर थोड़ा सा घी डालके इसमें शाइन ले आते हैं, ये बहया से इसको हमने ले लिया, और फिर चिकन में से कुछ पीसिस जो हैं, वो निकाल लेते हैं, क्योंकि लियार इसके हम बनाएंगे, तो ये ले लिया, और इसके बाद में, ये चिकन के ऊपर, ये बहया, खुश्बूदार, खिला-खिला दाना, दावत, बिरियानी, बासमती राइस, तो बस इस पे हमने डाल दिया इसको, आहाहा, ये बढ़िया से फ्राइड अनियन, साथ में सूखे गुलाब, कुछ अदरक कटे हुए, लंबे कटे हुए, गरम मसाला पाउडर, पुदीने के पत्ते थोड़े से, वाह वाह, और केसर भी तो चाहिए, केसर वेरी नाइस, एक बार फिर से वोई सब कुछ करना है, सारी चीज़ें वैसे ही, मतलब अब लेर, चिकन की, तो बस और ये जो चावल है, गरमा गरम, और ये हमारे पास में, प्याज, एक बार फिर, गुलाब की पत्तियां, अदरक, पुदीना, एक नाइक काम करते हैं, जरा इसमें थोड़ा सा घी भी डाल देते हैं, उपर से, मजा आएगा, देशी घी, केसर, नाइस, करम मसाला पाउडर, आच धीमे हैं हमारी, ये रहा, धकन, इसके उपर, लगा के दबाना है, कितने तर बगाना है, करीब 20 मिनट, तो इसको धीमी आच पे, मीडियम से धीमी आच पे इसको रखना है, अच्छे इसमें से फ्लेवर निकल ना जाए, इसको ज़ ये फ्लेवर ना निकले, इसका पूरा इंतजाम, भाप हलकी सी कही ना कही से निकलनी शुरू हो जाती है, वो सिगनल है, बस सब बिर्यानी पकने वाली है, बढ़िया बनेगी या नि मनेगी, क्या आप बात करें, गैरेंटी है, बढ़िया पकेगी झाले बात करेंगी झाल झाल झाल